Hey guys welcome to my channel Sheelu style world आज मैं आपके साथ मटर पनीर की रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ, जो काफ़ी इजी और कम समय में बन जाएगी, जिसमें आपको ज़्यादा मसाले की भी ज़रूरत नहीं है, एक लिमिटेड मसालों के साथ मैं आपको अच्छे पनीर की रेसिपी आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ। तो चलिए स्टार्ट करते हैं।
यहाँ हमने प्याज, अदरक और लहसुन लिया है, जिसका हमें बारीक पेस्ट बनाना है। यहाँ मैंने तीन टमाटर लिए हैं, जिसका मैं प्योरी बना दूँगी। और यहाँ पे मैंने एक पाव पनीर लिया है, जिसे मैंने बारीक छोटे टुकड़ों में कट किया हुआ है। आप चाहें तो इसे अपने अकॉर्डिंग बड़े टुकड़ों में भी कट कर सकते हैं। यहाँ मैंने टमाटो की प्यूरी बनाई है, जो मैंने तीन टमाटर की बनाई थी। यहाँ पे मैंने प्याज का पेस्ट बनाया है, जो चार प्याज का पेस्ट था। इसमें मैंने मिर्ची ऐड कर दी है। ये मैंने बारीक धनिया लिया हुआ एक कटोरी एक कटोरी दही, सौ ग्राम फ्रोज़न मटर लिए है मैंने, और सूखे मसालों में मैंने एक तेज़पत्ता लिया है, जीरा लिया है एक चम्मच और एक चम्मच काली मिर्च। अब हम एक पैन लेंगे, उसमें तेल डाला है मैंने दो बड़े चम्मच और हम पनीर को फ्राई कर देंगे। मुझे अपने मटर पनीर की सब्ज़ी में पनीर फ्राई करना अच्छा लगता है तो मैं उसे फ्राई कर रही हूँ। अगर आपको फ्राई पनीर नहीं पसंद है सब्ज़ी में तो आप इसे स्किप भी कर सकते हैं। पर अगर मेरे अकॉर्डिंग माने तो अगर आप इसे फ्राई करेंगे तो ये ज़्यादा अच्छा लगेगा। और पनीर को हम थोड़ा फ्राई करेंगे जब तक वो गोल्डन ब्राउन ना हो जाए। पहले पनीर थोड़ा पानी छोड़ेगा, अभी मैंने फ्राई किया इसे एक मिनट तक तो पानी अब्जॉर्ब हो चुका है और अब ये एकदम अच्छे से फ्राई हो चुके हैं। तो अब हम इसे एक प्लेट में निकाल लेंगे और हम इसी पैन को यूज़ करेंगे दोबारा। यहाँ पे मैं निकाल रही हूँ सारे पनीर को अच्छे से। ये देख सकते हैं आप, ये मैंने सारे एक प्लेट में निकाल लिए पनीर। ये एकदम अच्छे से ब्राउन हो चुके हैं। अब हम उसी पैन में दो बड़े चम्मच तेल डालेंगे और तेल के गर्म होने के बाद हम इसमें अपने सूखे मसाले फ्राई करेंगे। सूखे मसालों में मैंने जो इसमें मैंने तेज़ पत्ता और जो जीरा लिया है और काली मिर्च, उसको हम फ्राई कर लेंगे। इसे हमें तब तक करना है जब तक ये थोड़े से गोल्डन ब्राउन नहीं हो जाते और ये मसाला भी थोड़ा चटकने लगेगा। अब ये ब्राउन हो चुके हैं तो इसमें मैं एक चम्मच हल्दी मिला रही हूँ। तेल गरम है, मैं अभी मिला रही हूँ इसमें और इसमें मैं एक चम्मच लाल मिर्ची भी मिलाऊँगी। आप चाहें तो अपने अकॉर्डिंग, अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग मिर्ची कम ज़्यादा भी कर सकते हैं। मुझे थोड़ा अपने खाने में मिर्च तेज़ पसंद है तो मैं इसमें एक चम्मच मिर्ची मिला रही हूँ और हम इसे तुरंत चलाना स्टार्ट कर देंगे, वरना हमारे जो मसाले हैं वो जल भी सकते हैं, तो इसलिए मैं इसे कंटिन्यूसली चला रही हूँ। और इसी वक्त हमें अपना प्याज का पेस्ट भी इसमें मिला देना है।
यहाँ मैंने प्याज का पेस्ट डाल दिया है। अच्छे से जो बचा हुआ है सारा मैं निकाल के डाल दे रही हूँ और अब इसे अच्छे से मैं चलाऊँगी ताकि मसाला जले नहीं। अब हम इसे फ्राई करेंगे। मसाले को अच्छे से मिला रही हूँ, जो हमारा सूखा मसाला भी था और जो हमारा प्याज का पेस्ट है उसे मैं अच्छे से फ्राई कर रही हूँ। अभी जो मैंने फ्लेम रख रखा है उसे मैंने मीडियम फ्लेम पे रखा हुआ है और ये देखिए मसाला थोड़ा गाढ़ा हो गया, मैंने इसे ढक दिया है। इसे मैं दो मिनट तक के लिए फ्राई होने दूँगी। दो मिनट हो गए हैं, यहाँ पे आप देख सकते हैं लीड के ऊपर सारा पानी आ चुका है और ये मसाला भी पहले से कम हो गया है और इसने पानी छोड़ना स्टार्ट कर दिया और साथ में तेल भी किनारों पे आ चुके हैं। तो हम इसे थोड़ा चलाएंगे। मसाले को आप जितना चलाएंगे और जितना पकाएंगे वो उतना गाढ़ा और अच्छा होगा। तो अभी इसे हमें दो मिनट के लिए मिलाया था। इसी वक्त हम इसमें टमाटर की प्यूरी भी मिला देंगे और टमाटो की प्यूरी को हम इसमें अच्छे से मिक्स करेंगे हम अपने प्याज के पेस्ट के साथ और इसको अच्छे से हम मिक्स करेंगे। मिक्स करने के बाद हमने जैसे ही टमाटर डाला है तो हम इसमें अपना नमक उसी वक्त ऐड करेंगे। नमक मैं ढाई चम्मच ले रही हूँ, आप इसे अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग भी नमक ले सकते हैं। नमक मिलाने के बाद मैं इसे दोबारा चलाऊंगी ताकि नमक अच्छे से टमाटर में मिक्स हो सके। नमक मिलाने से जो टमाटर है वो जल्दी पक जाता है, तो मैंने उस नमक ऐड कर दिया है और इसको दो मिनट तक मैंने कुक किया है ढककर। दो मिनट बाद देखिए ये ऑयल पूरा सेपरेट हो गया है और मसाला काफ़ी अच्छे से पक गया है। तो इसी वक्त मैंने फ्रोज़न मटर अपने ऐड कर दिए हैं ताकि जो मटर है वो अच्छे से अब्जॉर्ब कर ले इस मसाले को। हम इसे अच्छे से मिक्स करेंगे और चलाएंगे और इसी वक्त दही भी ऐड कर रहे हैं। दही हमने ऐड किया है तो इसे हमें हमें कंटिन्यूसली चलाना होगा मीडियम फ्लेम पे। इसे तेज़ आंच पे नहीं करेंगे और चलाना बंद नहीं करेंगे क्योंकि दही फट भी सकती है। तो हम अच्छे से थोड़ी देर तक इसको चलाएंगे जब तक ये ग्रेवी गाढ़ी नहीं हो जाती। दो मिनट तक इसको हम अच्छे से चलाएंगे। इसको मिक्स करना है सारे मसालों को ताकि नीचे से पकड़े नहीं। फ्लेम मैंने अब लो, मीडियम से लो कर दिया है और इसको मिक्स कर रही हूँ। सारे किनारों से देखिए मैं निकाल के इसको मिक्स कर रही हूँ, बीच में कर रही हूँ ताकि जले नहीं, और इसको चला रहे हैं।
ये धीरे धीरे पक रहा है और इसको चलाते चलाते ही ये अभी गाढ़ा भी हो जाएगा। अब दो मिनट मैंने कंटिन्यूसली इसको चलाया तो आप देखिए इसका रंग गाढ़ा हो गया है, ग्रेवी गाढ़ी हो गई है। और इसी वक्त मैं मटर पनीर मसाला भी इसमें ऐड कर रही हूँ। इस मसाले में मैं दो चम्मच डाल रही हूँ और इसको मैं मिक्स करूँगी। अच्छे से इसको चलाना है मसाले को ताकि वो पक जाए। और इसी वक्त हम इसमें पनीर भी ऐड कर देंगे ताकि पनीर ये इस मसाले को अपने अंदर अच्छे से अब्जॉर्ब कर ले, ताकि पनीर के अंदर इस मसाले का अच्छे से टेस्ट आ जाए। तो हम इसे मसाले में अच्छे से मिलाएँगे। एक मिनट में इसको अच्छे से मिलाऊँगी। उसके बाद इसमें मैं थोड़ा सा धनिया भी ऐड करूँगी। मैंने एक कटोरी दिखाई थी आपको कि मैंने धनिया ली हुई है, तो मैं आधी कटोरी अभी यूज़ करूँगी इस मसाले में जब ये पनीर के साथ मिला लूँगी, और आधी मैं बाद में यूज़ करूँगी, क्योंकि इससे जो मसाले का फ्लेवर है वो और अच्छा हो जाता है। तो अभी मैं इसको चला रही हूँ और अब मैं इसमें धनिया ऐड कर रही हूँ। इस धनिया को भी मसाले इसमें अच्छे से मिक्स करेंगे। अगर आपको ये पार्ट पसंद नहीं आया कि मैंने इसमें पहले मिलाया तो आप इसको स्किप भी कर सकते हैं, पर यूजुअली मैं जब घर में इस मटर पनीर की सब्ज़ी को बनाती हूँ तो मैं इसमें ये ऐड करती हूँ। यहाँ मैंने डेढ़ गिलास पानी लिया है ग्रेवी के अकॉर्डिंग। अगर आपको ग्रेवी ज़्यादा गाढ़ी पसंद है तो आप उसमें पानी कम कर सकते हैं और थोड़ी ज़्यादा पसंद है तो पानी और ऐड कर सकते हैं। यहाँ मैं ढक के इसको पाँच मिनट के लिए पकाऊंगी। अब ये देखिए उबाल इसमें अच्छा आ चुका है, तो मैंने एक चम्मच गरम मसाला लिया है। आप चाहें तो इसको थोड़ा और भी कम कर सकते हैं, क्योंकि जो मेरी क्वांटिटी है वो मैं चार से पाँच लोगों के लिए बना रही हूँ। अगर आप इससे कम लोगों के लिए बना रहे हैं तो आप मसाला आधा चम्मच भी डाल सकते हैं। इसे ढक के मैं दो मिनट तक और अच्छा सा उबाल दूँगी इसमें। अब मैंने गैस ऑफ कर दिया है और ये देखिए ग्रेवी कितनी अच्छी और गाढ़ी हुई है, क्वांटिटी आप देख सकते हैं। और यहाँ मैं इसको सर्व कर रही हूँ। आप इसका कलर और टेक्सचर देख सकते हैं कितना अच्छा है।
I hope मेरी रेसिपी आपको अच्छी लगी हो। इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.